सबसे पहले पावर सोल्व किया, फिर मैंने बच्चों साइन कोस या ई पावर या लॉग में तो उसको सोल्व करेंगे, अंत में ब्रैकेट को सोल्व करेंगे। जब आपके पास लिमिट होती है बच्चों तो लिमिट ऐसे लगेगी higher limit minus lower limit. बच्चों आज Differentiation और Integration आपको बताता हूँ। इसका बच्चों लास्ट तक बहुत देर तक आपका यूज होगा बेटा। जैसे Differentiation का मैं भी आपको ब्रेक करके समझाऊंगा। एक सिंपल सा Differentiation जैसे आप एक्स पावर एन वाला सिंपल सा किया है, एक साइन कोस वाली फॉर्म में, और एक बच्चों मैक्सिमम मिनिमम आपको फाइंड आउट करना पड़ता है बार बार, एक उस फॉर्म में हम पढ़ेंगे Differentiation की एप्लीकेशन। पहले आप जानते हो बच्चों Differentiation जब भी आपको करना है, कोई भी कर्व है बच्चों अपने पास, तो Differentiation का मतलब होता है आप उस कर्व का स्लोप निकालना चाहते हैं। स्लोप का मतलब क्या है सर, जैसे ये वाई, अच्छे सुनना बेटा, जैसे वाई और ये एक्स एक्सिस है, इस पॉइंट आपको बोलता है इसका Differentiation करो आप यहाँ से, इस पॉइंट का बताओ। तो बच्चों इस पॉइंट पे मैंने ऐसे ऐसे किया, यहाँ पॉइंट मार्क किया, इसी चीज को बेटा मैं यहाँ जूम करके देखता हूँ, क्या ही दिखाई देगा, थोड़ा सा पॉइंट की बजाय ऐसा दिखाई दे जाएगा, और नीचे आपको दिखाई देगा सर ये डी एक्स है, और सिंपल इस साइड आपको दिखाई दे जाएगा बेटा डी वाई है। तो स्लोप का मतलब होता है इस पॉइंट के ऊपर यदि एंगल थीटा है, इस पॉइंट के ऊपर यदि एंगल थीटा है, तो टेन थीटा क्या आ जाएगा, perpendicular divide by base. Perpendicular की वैल्यू क्या बच्चों यहाँ डी वाई है और बेस क्या है डी एक्स। अलग अलग कई बार क्वेश्चन आएगा बेटा बेसिक मैथ्स में, आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर बाद में, जहां आपको Differentiation न बोल के या बोल भी देता सिंपल उस पॉइंट का स्लोप निकाल दोगे तब भी आंसर वही आएगा, तो यदि आपको थीटा दिया हुआ है तो। दोबारा देखो कुछ Differentiation के बेसिक फॉर्मूले बच्चे, उससे आप कुछ अवेयर भी है। यदि आपको कोई बोलता है Differentiation आप करो डी बाई डी एक्स, आपको बोला बेटा एक्स पावर एन आप करो तो आ जाएगा पावर आगे और एक्स में इस फॉर्म में, आप बेसिक आप जानते हो। यदि कोई आपको बोलता बेटा आप Differentiation करो, ऐसा आपके पास है u plus we, इसको आपको डिफरेंशिएट करना, प्लस वाले को या माइनस वाले करेंगे तो बच्चों आ जाएगा sir d u by d x या प्लस या minus d v by d x, आप जानते हो कोई दिक्कत नहीं। थोड़ा सा और देखो, यदि बच्चों अपने पास इसी के सॉल्व कराऊंगा बेटा पहले मैं, u into we की फॉर्म में आपके पास है, यदि दो आपके दो वेरिएबल है बेटा, दोनों मल्टीप्लाइड है बच्चों, differentiation with respect to x बोलते हैं इसको, differentiation of u into v with respect to x. तो आपको x जो इसके जो x की फॉर्म में वेरिएबल होंगे उसी का डिफरेंशिएट करना है, y वाले का भी में या z वाला कोई होगा तो उसकी चिंता भी नहीं करनी, उसकी बाद में आएगी। इसका ऐसा हो जाएगा बच्चों, पहले वाले को एज it is लिख दो, दूसरे वाले का Differentiation प्लस दूसरा वाला एज it is लिख दो बच्चों, पहले वाले का Differentiation. सही है क्या बच्चों? आपका Differentiation हो सकता है बेटा u divide by v की फॉर्म में हो, तो ऐसे बोलता हूं इसको मैं तो बच्चों, नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाला एज it is, ऊपर वाले का Differentiation माइनस ऊपर वाला एज it is, नीचे वाले का Differentiation. सही है क्या?
इसको आप जिस फॉर्म में चाहो बच्चे तो आपको फॉर्मूला भी याद भी होगा। इस वाले फॉर्मूले का थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। इसको कैसे बोलता हूँ बच्चों मैं, इसी टर्म में आपको बार बार बोलूँगा बच्चों मैं, फॉर्मूला ना लिख के अब जब क्वेश्चन करूँगा तो मैं आपको इसको ही फॉर्म बताऊंगा बच्चों। नीचे वाले का डिफरेंस, नीचे वाले का स्क्वायर आ गया, ऊपर आ जाएगा नीचे वाला एज इट इज, ऊपर वाले का Differentiation माइनस ऊपर वाला एज इट इज, नीचे वाले का Differentiation. सही है क्या बच्चों? आपको जब भी Differentiation बोला हो किसी पॉइंट पे निकालना और यदि वहां पे एंगल दिया हुआ है तो आप सिंपल टेन थीटा निकाल देना, वही आंसर है। बच्चों में कुछ एग्जाम्पल आपको लिखवाता हूँ। जैसे यहाँ पे बनाया बच्चों मैंने y is equal to x power three plus आपका आ गया x power minus seven. जैसे बच्चों मैंने यहाँ बना दिया क्वेश्चन बेटा y is equal to a divide by x power twelve plus b divide by x power six. तो इसको माइनस करता हूँ मैं, माइनस की फॉर्म में ही पोटेंशियल एनर्जी में पूछा जाता है। यहाँ हम बनाते हैं बच्चों एक और y is equal to x square into x plus one. सुनते रहना बच्चों बात को। यहाँ हमने बनाया बेटा आपके पास y is equal to आपका आ जाएगा यहाँ x plus one divide by x square plus one. और यहाँ फिर आप करोगे इसका थोड़ा एक दो क्वेश्चन को, यहाँ मैं ऐसे लिख रहा हूँ y is equal to three x power minus two plus five x power four. एक क्वेश्चन यहाँ लिखा बच्चों y is equal to आ जाएगा x power minus two plus three into x power six. इन सबको डिफ्रेंशिएट करना आप देखो बच्चों अच्छे से। एक दो को पहले मैं बना के दिखाता हूँ बेटा। आपको एक बात पे रखना कि सर जब भी पावर वाला है तो पावर आगे आ जाएगी और माइनस वन पावर हो जाता, आसान है। तो इसका यदि मैंने किया बच्चों, यहाँ मैंने इसका किया बेटा d y by d x differentiation of y with respect to x, power आगे आ गया, पावर में से एक कम हो गया। बच्चों मैं ऐसे करके नहीं दिखा रहा, थ्री माइनस वन टू हो गया, आप समझ गए शायद, पावर आगे ऐसा है ना बच्चों। ये आपकी पावर माइनस सेवन आगे आ गया बच्चों, यहाँ माइनस की पावर तो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो three x square minus seven x power minus eight, इसको इस फॉर्म में भी लिखा जा सकता था बच्चों, minus seven divide by x power eight, सही लिखा गया बच्चों। एक्स पावर माइनस वन है मतलब वन बाई एक्स है, एक्स पावर माइनस टू मतलब one divide by x square है। यहाँ देखो एक बार इसका लिखा बच्चों मैंने d y by d x, तो इसको करते हैं बेटा, इसको एक स्टेप में आपको बना देता हूँ, y is equal to a x power minus twelve minus b x power minus six. अब डिफ्रेंशिएट किया बच्चों, आगे आ गया power minus twelve a minus twelve minus one, ये माइनस का प्लस हो गया six b x power minus six और दिस आंसर आ जाएगा बेटा minus twelve a, a power आपका minus twelve a एक्स पावर आ जाएगा बच्चों आपका थर्टीन, और यहाँ आ जाएगा बेटा सिक्स बी और डिवाइड बाय एक्स पावर आ जाएगा बच्चों सेवन।
सर ये प्लस कैसे हुआ यहाँ
दोबारा देखो, ये बेटा माइनस है, ये माइनस सिक्स आगे आ गया तो प्लस हो जाएगा, अरे माइनस वन है।
अच्छा हाँ सर।
बच्चों ये सवाल सेम मैं आपको वर्क पावर में दोबारा पूछूंगा जब आपको स्टेबल इक्विलिब्रियम वगैरह बताऊंगा, सेम इसी टाइप का, उसको हाँ स्टैंडर्डाइज फॉर्म में भी लिख दूंगा मैं आपको। फिलहाल आपको बेसिक समझा रहा हूं मैं आपका Differentiation कैसे होता है। दोबारा देखो सर, इसको चाहें तो आप बच्चों ऐसा कर सकते हो, एक्स स्क्वायर इंटू मल्टीप्लाई करके सोल्व कर लो, इस फॉर्म में बन जाएगा। लेकिन बच्चों मैं यहाँ चाहता हूँ आपको you into we की फॉर्म में सोल्व करवाना, तो उस फॉर्म में बना रहा हूँ। देखो कैसा सर, देखो बेटा लैंग्वेज पकड़ना, आप यही बोलेंगे बार बार। सर पहले वाले को छोड़ दिया, दूसरे वाले का Differentiation, इसका एक्स का क्या हो जाएगा वन, कॉन्स्टेंट का होता है जीरो, तो वन आ गया, प्लस सर दूसरे वाले को छोड़ दिया और पहले वाले का क्या आ जाएगा टू एक्स, आंसर आ जाएगा x square plus two x square plus two x, answer आ जाएगा बेटा three x square plus two x. यहाँ देखना बच्चों, यहाँ देखो आप डिवीजन वाले का ऐसा बोला था मैंने बच्चों, नीचे वाले का स्क्वायर बच्चों, नीचे वाला एज इट इज, ऊपर वाले का Differentiation कितना बेटा वन, माइनस ऊपर वाला एज इट इज, नीचे वाले का Differentiation कितना बेटा टू एक्स। आप सोल्व करोगे तो पूरा आंसर भी आ जाएगा x square plus one minus two x square और माइनस टू एक्स। ये पता बेटा माइनस कैसे हुआ, और ये माइनस मल्टीप्लाई हो जाएगा इस फॉर्म में, नीचे आ जाएगा बच्चों x square plus one whole square, solve करो तो आंसर आ जाएगा। अब यहाँ देखो, इसको आप बना के देखो, पहले इसको आप कॉपी करो, इसका आंसर बना के देखो आप कैसे बनेगा। बच्चों धीरे धीरे मैं इसकी अब लेवल बढ़ाता जाऊंगा। जैसे अभी मैंने u इंटू वी और u divide by v simple सा किया है, सिर्फ x का वेरिएबल मैंने लिखा है, सिंपल आपका देखा जाए तो ये एल्जेब्रिक फॉर्म वाला लिखा हुआ है। देखते हुए बना के आप मैच कर लेना, d y by d x आगे आ गया तो minus six into x power minus one. बच्चों जब भी नेगेटिव पावर देखो, जैसे मुझसे भी मिस्टेक होने लग गई थी, जब भी बच्चों नेगेटिव पावर है ना तो उसको आप लिख लेना एक बार बेटा, minus two minus one plus twenty x power three, तो minus six x power three तो नीचे चला गया, ट्वेंटी एक्स पावर थ्री, मेरे ख्याल से सही लिखा बेटा। बेटा इसका Differentiation देखना बच्चों, माइनस पावर को एक बार आप नेगेटिव करके लिख लेना, क्योंकि हमारी आदत रही बेटा टू में से एक बना देंगे उसको, तो ये एटीन और ये आ जाएगा पावर फाइव, तो minus two divide by x power three और एटीन एक्स पावर फाइव। बच्चों ये एक टाइप का Differentiation आपने सीखा बेटा, सिर्फ एल्जेब्रिक टर्म्स में एक्स, आपके एक्स की टर्म में सिंपल अलग अलग पावर है।
अभी जो आपको बताऊंगा बेटा उसको आप अच्छे सीखना है, वो अपने लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज के टाइम पे तो neet में ये सवाल भी आ जाते, कोई बड़ी बात नहीं, आप सिंपल क्वेश्चन अब आते हैं। फिर भी बच्चों जहां आपको ज़्यादा डाउट है वो वाले पोर्शन पे मैं आ रहा हूँ, उसके मैं समझाता हूँ आपको। अभी मैं जो सेकंड टाइप में थर्ड में समझाऊंगा ना बच्चों, उसको आपको अच्छे सीखना है बेटा। सेकंड में आपको साइन कोस वाली फॉर्म में इसको मिक्स करके समझाऊंगा। थर्ड में बच्चों how to find out maxima minima, वो पूरी physics में अपना काम आएगा। उन दो को आप अच्छे समझोगे फिर आप integration में चलेंगे। देखो एक बार सर, यदि y is equal to sine x है तो differentiation क्या हो जाएगा बेटा? Sir d y by d, चलो ऐसे नहीं, इसको सिंपल फॉर्म में लिखते हैं। ऐसा मतलब d by d x of sine x, sine x का differentiation क्या होता है बच्चों? कोस एक्स, जानते हो आप लोग बच्चों। कोस का differentiation क्या हो जाएगा? माइनस साइन, सही है क्या? अच्छा बच्चों इसके अलावा टेंजेंट का क्या हो जाएगा बेटा? सर टेन का हो जाता है सीकेंट स्क्वायर, सही है क्या बच्चों? इसके ज़्यादा ज़्यादा अपने को जरूरत तो नहीं है इसके आगे, चाहूँ तो मैं सीकेंट का आपको कोट का भी बता सकता हूँ, चलो लिख देता हूँ आप इसको। कोट का क्या आएगा? माइनस कोसिकेंट स्क्वायर। बच्चों सीकेंट का क्या आएगा बेटा? सर सीकेंट का आ जाएगा सेक और टेन। बच्चों इसके अलावा यहाँ क्या आ जाएगा बेटा लास्ट में? कोसेक, और कोसेक का क्या आ जाएगा बच्चों? माइनस कोसेक और कोट। बच्चों ये लास्ट वाले तीन तो मैंने लिखे हैं, इसको अलग से याद मत करना आप, इसको अलग से याद करने की रिक्वायरमेंट नहीं, क्यों नहीं है? यदि मान लो बच्चों मुझे एक <coughs> मुझे ये याद ही नहीं है क्या आएगा आंसर, जरूरत भी नहीं है। मैं कोट को लिख रहा था कोस डिवाइड बाई साइन, आपके you by we का फॉर्मूला आता है उससे बन जाएगा। बच्चों कोसिकेंट को मैं वन बाई कोस करके सोल्व कर लेता, कोस का तो मुझे पता है, सेम इसे ऐसे ही कोस, इसलिए आपको इन, इनका याद करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इवन ये भी आपका आ जाएगा साइन डिवाइड बाई कोस से, आपको साइन और कोस पता होना चाहिए, टेंजेंट भी बन जाएगा। बच्चों दोबारा देखो बेटा, d by d x of बच्चों लॉग एक्स है तो बेटा ये बच्चों लॉग बेस ई की बात होती है, तो आंसर आएगा बच्चों वन बाई एक्स। अभी लॉग बेस आपको टेन वाला और ये मैंने बताया नहीं, लॉग बेस ई ही अपने पास नेचुरल लॉगरिथमिक होता है। एक्चुअली बच्चों एल एन एक्स है, उसका वन बाई एक्स है। यदि आपको दिया हुआ बच्चों e power x, e power x का differentiation रह जाए as it is e power x, सही है क्या? इतना आपके लिए बहुत है फिलहाल। इसको देखो बच्चों मिक्स कैसे करता हूँ क्वेश्चनों में। बच्चों एक, एक क्वेश्चन में आपको अच्छे से सिंपल सा बनाता हूँ, धीरे धीरे इसको इंप्रूव करता हूँ। जैसे मैंने लिखा बच्चों आपको बोला y is equal to e power two x, इसका differentiation आप बताओ। इसको जो मैं बनाना बच्चों, इसको मैं बोलता हूँ अब चेन रूल।
अच्छा सुनते रहना, इसको हम बोलते हैं बेटा ऑफिशियल नाम है इसका चेन रूल, लेकिन ऑफिशियल नाम से मुझे फर्क नहीं पड़ता। मैं इसे सोल्व करूंगा बच्चों, पहले पावर, अच्छे सुनना बेटा, पहले पावर को सोल्व करेंगे, पावर के बाद बच्चों साइन हो, कोस हो, ई हो, उसके हिसाब से सोल्व करेंगे। लॉग होगा तो लॉग के हिसाब से सोल्व करेंगे। अभी सारा एग्जाम्पल करा दूंगा। इसके बाद ब्रैकेट सोल्व करेंगे। सर ये क्या बोल रहे हो ब्रैकेट, अब हमने ऐसा कभी नहीं पढ़ा, अभी पढ़ाता हूँ बच्चों। पहले पावर देखूंगा, पावर का तो पावर का सोल्व, अच्छे सुनते रहना, मैं दो एग्जाम्पल कराऊंगा, बात पकड़ जाओगे। पहले पावर को, फिर ई लॉग या कोस इस फॉर्म में इसको सोल्व करूंगा, लास्ट में ब्रैकेट को। इसका मतलब समझो सर यहाँ कोई पावर है क्या? पावर का मतलब ऐसे तीन चार ऐसा लिखा होता है, ऐसा कुछ है नहीं है। Simple e power two x है, ई की फॉर्म में सवाल है, तो ई को सोल्व किया तो ई का एज it is differentiation था। ई का differentiation क्या था बेटा? ई पावर एक्स है तो ई पावर एक्स आंसर है। बच्चों ई पावर टू एक्स है तो ई पावर टू एक्स है, ई को सोल्व किया, उसके बाद ब्रैकेट, उसके बाद ब्रैकेट का मतलब था ऊपर वाला, और टू एक्स का differentiation क्या आएगा बच्चों? दोबारा देखो, अब आप पकड़ पाओगे, यहां से देखना बच्चों, इसी को वाई ई पावर ऐसा लिख दिया बच्चों मैंने, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, और डराने के लिए डेंजरस सा सवाल लिया। फिर मैंने बोला बच्चों अब डिफरेंशिएट करो, क्या करो सर? ई पावर है तो ई पावर तो एज it is होती है सर, सही लिखा बच्चों। ऊपर वाले का differentiation क्या होगा? टू एक्स प्लस वन। बात पकड़ में आई आपको? चेन रूल इसको बोलते हैं बच्चों। थोड़ा सा और डरा के देखता हूं। हमने बोला बच्चों y is equal to sine x square plus one, सही लिखा सर। डिफरेंशिएट करो, पहले किसका हिसाब से करना पड़ेगा? पावर। सर साइन के ऊपर कोई पावर नहीं है, फिर क्या करूंगा बच्चों मैं साइन के हिसाब से डिफरेंशिएट करूंगा। लिखा हुआ बेटा, पहले पावर फिर साइन। साइन का क्या होता है बच्चों? कोस। जैसे कोस थीटा ये मान लो इसको तो आप, theta as it is. Sir फिर ब्रैकेट सोल्व करनी है, एक्स स्क्वायर प्लस वन, उसका differentiation क्या होगा बच्चों? Two x. इस साइड लिख देता हूं, थोड़ा सा आपको समझ में आएगा। थोड़ा सा और देखो, सिंगल स्टार भी बनाया इस बार, आप और अच्छे समझोगे। Y is equal to cos square e power two है। चलो इसको एक सवाल बात में डर जाओगे एकदम। Cos square x square plus one ऐसा लिया बच्चों। इसका देखो बच्चों डिफरेंशिएट मैं कैसे करता हूं बेटा। सबसे पहले क्या करना है? Power solve. पावर कैसे सोल्व होती है सर? पावर आगे आ जाएगी माइनस एक, सर पावर आगे आ जाएगी माइनस एक, माने ऐसा बच गया। फिर आप क्या करते रहे बच्चों, कोस को सोल्व किया, कोस को सोल्व करके क्या आ जाएगा? माइनस साइन और bracket as it is. Sir फिर ब्रैकेट को सोल्व किया, सबसे आगे क्या आ जाएगा? Two x. बात समझ में आई आपको? स्टेप वाइज किया बेटा मैंने, पहले कोस स्क्वायर है तो टू पावर आगे, कोस टू माइनस वन ये एज it is यहां तक का, पहला स्टेप बच्चों मैंने यहां से यहां सोल्व किया, ये किया हुआ जो ये सही। फिर बच्चों मैंने कोस का सोल्व किया तो माइनस साइन की फॉर्म में किया, और बिल्कुल अंतिम चेन कौन सी लगा दी बच्चों हमने सर, अंदर वाली ब्रैकेट का Differentiation ये लिखा हुआ है। बात समझ में आई आपको? चेन रूल बोलते हैं बेटा उसको, आपको ध्यान देना। सबसे पहले पावर सोल्व होगी, सबसे पहले आपको Differentiation मैंने सिखाया बेटा एक्स पावर एन का, सबसे पहले पावर सोल्व किया, फिर मैंने बच्चों साइन कोस या ई पावर या लॉग में तो उसको सोल्व करेंगे, अंत में ब्रैकेट को सोल्व करेंगे। एक डेंजरस सवाल एक दो लिखवाऊंगा, आपका आइडिया लगेगा। Y is equal to sine square, इसके एंगल की जगह लिख रहा हूं बेटा e power x square plus one, ऐसा लिखा मैंने। देखो मैं कैसे सोल्व करता हूं सर, पहले आपको डिफरेंशिएट करना है तो पावर को सोल्व करो। पावर को सोल्व किया तो कितनी पावर है साइन की, टू। सर ये भी तो पावर है, पावर नहीं बेटा एंगल थीटा की जगह एक्चुअली है, साइन के साथ जो लिखा हो थीटा होता है बच्चे, जो भी है तो उसके एंगल की जगह लिखा हुआ है। तो पावर को सोल्व किया टू आगे आ गया, साइन की पावर वन। एक स्टेप यहां तक का सोल्व हो गया बच्चों। जो ये आपने जो सोल्व किया ना बेटा, चेन का पहला स्टेप आपने पावर सोल्व किया, अब खत्म नहीं हुआ सर, पावर के बाद साइन को सोल्व करो। साइन का क्या आता था कोस और बाकी एंगल एज it is. बात समझ में आई? अच्छे सुनते रहना सर। ये आपका साइन भी सोल्व हो गया, आप कहां सोल्व करना पड़ेगा ब्रैकेट। सर ब्रैकेट में क्या, आप सब बात भूल जाओ, पहले वाली बात भूल जाओ। ब्रैकेट में क्या लिखा बेटा, e power x square plus one, और ई का Differentiation कैसे करते थे सर, एज it is. और फिर क्या करते थे सर, ऊपर वाले का भी Differentiation. ऐसे ऐसे सीरीज चली गई बच्चा ये। आप पूरा देखो तो बहुत बड़ा आंसर है। आप यदि मैं स्टेप देखो ना, पहले सर पावर को सोल्व किया, फिर साइन को सोल्व किया, फिर सब भूल जाओ सर इसको सोल्व करना। यदि कोई मुझे बोलता हो आपको दिक्कत लगे ना, ऐसे मान लेना, कॉपी में से सिखाते हैं बेटा अपने मैथ मास्टर ऐसे सिखाता है, इसको ऐसे मान लो, उसका Differentiation लास्ट में मल्टीप्लाई कर दो। वो मैं ऐसा स्टेप नहीं बढ़ाना चाहता, मैं सीधा आपको बता रहा हूँ बच्चों, इसका Differentiation ये और ऊपर वाले का वो। एक सवाल आप बना के देखना बच्चों, एक सवाल आप देखो, y is equal to sine L N x square. देखता हूं बात कितनी पकड़ पाए हो आप बच्चों। ये एल एन एक्स स्क्वायर है ना, एक्चुअली थीटा है, पावर थ्री कर दो, उसको कॉपी करो, और जैसे मैंने किया ना ऐसे ही आप लाइन बना लें बेटा, ये टुकड़ों में से ऐसे इतनी चेन बनी बेटा, ये एक यहाँ और फाइनल यहाँ, ऐसे स्टेप में डिफरेंशिएट हुआ, घटता गया हो। ये तुम बना के रखो, फिर मैच करना, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ दस बीस सेकंड का। साइन की पावर टू थी ना, साइन की पावर तो यहाँ खत्म हो गई, अब सब खत्म। अब तो मेरे देखिए, अब मेरे पास ये बचा है, इसका ये, इसमें से इसका ये, इसमें से इसका ये, समझे बात को? ऊपर वाला सवाल तो खत्म हो गया मेरा वहां से पहले स्टेप के बाद से, फिर इस सवाल का कंटिन्यू हुआ है, पहला स्टेप ऊपर वाले कारण, उसके बाद कंटिन्यू इसके कारण चला ऐसा ना। बच्चों मैच करते हैं एक बार, यहाँ देखना बेटा, सबसे पहले थ्री आ गया, sine square L N x square. Power का सोल्व कर दिया। अब ये मत बोलना सर दो को दोबारा सोल्व कर दूंगा, एक बार पावर सोल्व किया बस। पावर के बाद क्या सोल्व करना बच्चों आपको, साइन और कोस। साइन का क्या होता है बच्चों, cos L N x square. एक स्टेप ये हो गया सर, ये भी अपना सोल्व हो गया। इसके बाद क्या आ जाएगा, एल एन को सोल्व करो, ब्रैकेट को सोल्व करो बेटा। तो ब्रैकेट क्या होता था बच्चों, one by x square. Sir खत्म हो गया क्या? नहीं हुआ। और एल एन एक्स स्क्वायर क्या आ गया, वन बाई एक्स स्क्वायर। अब लेकिन आपके पास एक्स स्क्वायर भी तो बताओ सर क्या आएगा बच्चों, बात समझ में आई? अलग से चलो यहां बता रहा हूं। यदि आपको इसका Differentiation करना होता तो क्या करते बताना एक बार, उसका Differentiation करना होता y is equal to L N x square, ऐसे ही करना पड़ता बेटा। सर इसका आ जाता d y by d x one by x square, खत्म थोड़ी हुआ है, वही यहां लिखा हुआ है, सही है क्या? इतना बड़ा नहीं पूछता अपने से, कोई दो स्टेप पूछ लेगा मुश्किल से, एक पावर और एक साइन का। ये तो बहुत आगे तक मैंने बता दिया, चार स्टेप की चेन आपको नहीं पूछते। आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ बेटा, आसान चीज, आप डिग्रेड करते जाओगे अपने आप वहां पहुंच जाओगे। एक अच्छा कंसेप्ट आपको और सिखा रहा हूँ बच्चों में, मैक्सिमा मिनिमा। मैक्सिमा मिनिमा आपने पढ़ा हुआ है, आपको दिक्कत ये होगी पता नहीं सर वहां डबल Differentiation किस में पॉजिटिव होता था या डबल Differentiation किस में नेगेटिव होता था, ये भूल जाते हैं आप। उसका थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर करता हूँ, या और अच्छे से आपको मैक्सिमम मिनिमा रट्टा न मार के कैसे सही से सोल्व किया जाए। टॉपिक आप बना लो। Differentiation की ही बच्चों एक्चुअली एप्लीकेशन होती है, how to find out maxima और मिनिमा। बच्चों मैक्सिमा मिनिमम निकालने का एक ही तरीका है, यदि आपके पास कोई कर्व दिए बेटा, ऐसी ऐसी कोई भी कर्व मैं बना रहा हूँ रैंडमली, ये y है और ये आपको x है। यदि कोई मुझे बोल स्टेप नंबर वन आपको आइडेंटिफाई करना है, आइडेंटी आइडेंटिफाई विच क्वांटिटी, सुनते रहना बेटा अच्छे से, what which quantity which quantity is to be maximized और मिनिमाइज्ड। बच्चों आपको अच्छे देखना पहले सवाल में कौन सी क्वांटिटी आपको मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करनी है। एक क्वेश्चन में आसान का दूसरा आपसे पूछा उसमें आप अटकोगे, यदि आपने ऐसा रट्टा मार लिया ना सर डिफरेंशिएट करें इक्वल टू जीरो आंसर आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। पहले आपको देखना है कौन सी क्वांटिटी मैक्सिमाइज करनी है। मान लो बच्चों यहाँ मुझे y को मैक्सिमाइज करना है, बेटा y को चाहे आप मिनिमाइज करो, जैसे इस क्वेश्चन मानता हूं मैं y, तो चाहे बेटा आप मैक्सिमाइज करो और चाहे बच्चों मिनिमाइज करो, तो दोनों ही कंडीशन देखो बच्चों, इस पॉइंट पर इस पॉइंट पर स्लोप क्या है, जीरो। इसलिए बच्चों स्टोप स्टेप नंबर टू आप ऐसे पढ़ते हो कि Differentiation इक्वल टू जीरो कर दो।
बच्चों मैं ऐसा नहीं बोल रहा पकड़ो Differentiation इक्वल टू जीरो कर देना, मैं ऐसा बोला पहले क्वांटिटी देख लो बेटा किसको मैक्सिमाइज या किसको मिनिमाइज करना है, उस क्वांटिटी का Differentiation इक्वल टू जीरो कर दो। अच्छा सर दो संभावनाएं आ गई सर, इसके बाद यहां देखो नीचे जो हो मिनिमम ऊपर जो हो मैक्सिमम, कैसे पहचानूंगा बच्चों? फिर आपने पढ़ा होगा डबल डबल Differentiation कर लो, आपने ऐसा पढ़ा होगा कि आप डबल Differentiation कर लो, इसकी अलग अलग कहानी पड़ी होगी, ये ग्रेटर देन जीरो है तो कुछ होगा और ये लेस देन जीरो है तो कुछ होगा, ऐसे पढ़ा होगा आपने। बच्चों अब ये भूल जाते हो ग्रेटर देन जीरो और लेस देन जीरो कहाँ कहाँ था। इसके लिए पहली बार मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ बच्चों, उसको फिर मैं वर्क पावर में और उसके बाद भी यूज करूँगा जहां भी मुझे मैक्सिमम मिनिमम आएगा। बच्चों जहां भी आपको ये आपको ऐसा सैड वाला फेस नजर आए तो इसका मतलब देखो बच्चों यहाँ अपने आप सैड का बन गई ना, ऐसा मुंह है, ये अपने आप हैप्पी है, ये हैप्पी फेस है बच्चों और ये आपका सैड फेस है, तो आपका अपने आप याद रहेगा। सैड माने नेगेटिव होता है, सैड फेस माने नेगेटिव है, और सैड फेस कहाँ बन रहा टॉप पे, कहाँ बन रहा मैक्सिमम पे। हैप्पी फेस कहाँ बन रहा नीचे, सर हैप्पी फेस कहाँ बना नीचे, और नीचे कैसा है सर आपका मिनिमम है। तो जब भी डबल Differentiation पॉजिटिव है, पॉजिटिव माने खुशी की बात है, खुशी वाला मुंह कहाँ बना ऊपर या नीचे, नीचे, तो इसलिए मिनिमम है। ऐसे यहाँ देखो बेटा मैं, सर ये आपका less than zero negative, negative माने सैड है, सैड फेस कहाँ बना नीचे बना कि ऊपर बना, ऊपर बना, इसलिए मैक्सिमम। सही है क्या आपका ओ आ जाएगा मैक्सिमम। बच्चों आप कभी भी कर्व जब बनाऊंगा ना, जब भी क्वेश्चन बनाऊंगा कुछ भी ऐसा बनाऊंगा मैं, उसके बाद मैक्सिमम मिनिमम की कहानी शुरू करूंगा, सैड और हैप्पी से मैं डबल Differentiation को याद रखूंगा। मान लो बच्चों यहाँ आपकी कोई भी वैल्यू आ जाती कि सर आपको मान लो मिनिमम निकालना है और आपकी वैल्यू डबल Differentiation जो नेगेटिव आ गया, तो मैं क्या करता सर नेगेटिव आ गया तो इस पॉइंट पे जब आपने जीरो किया ना, इस पॉइंट के ऊपर ये वैल्यू मिनिमम है। उसने बोला वाई मिनिमम की वैल्यू कितनी है, पहले मैंने पॉइंट निकाला सर, जब आपने स्लोप जीरो किया तो एक ये पॉइंट मिल गया, एक ये पॉइंट मिल गया, एक पॉइंट आ गया कहां पे मिनिमम या मैक्सिमम है, कितनी वैल्यू है, तो वैल्यू निकालना तो इसकी वैल्यू पुट करनी पड़ेगी वाई में। एक बार लिखो, मैं दोबारा क्वेश्चन फॉर्म में समझाऊंगा आपको। स्टेप आप ये समझे, पहले आपको क्वांटिटी आइडेंटिफाई करनी है, उसको जीरो करेंगे एक पॉइंट आएगा, मैक्सिमा या मिनिमा, तो मैं ऐसे सोचूंगा सर यदि डबल Differentiation पॉजिटिव है, पॉजिटिव माने हैप्पी बात है, हैप्पी फेस यहाँ कहाँ बन रहा बच्चों नीचे, मिनिमम वैल्यू है। सर यदि नेगेटिव आंसर आ रहा डबल Differentiation, आप ये बात भूलते हो, मतलब मैं तो ये बात भूलता रहा जब पढ़ता था, पता नहीं ग्रेटर देन जीरो था मिनिमम पे, पता नहीं मैक्सिमम पे था। तो तरीका से बना रखा आपने कि सर देख लेना आप, यदि नेगेटिव वैल्यू हो तो आपका सैड है, सैड फेस कहाँ बनेगा हमेशा ऊपर बनेगा, ऐसे लटका हुआ है ना बच्चों। मैं आपको अभी ये नहीं बोल रहा मिनिमम है कि मैक्सिमम है, आपको मैं मिनिमम ऑब्लिक मैक्सिमम बोलूंगा, तो वो आपको बताना सर यहाँ मैक्सिमम बनेगा कि मिनिमम बनेगा, वो आपको बताना है। Find Minimum oblique maximum value of displacement for a particle, for a particle moving with, ये देखो सामने लिखा S is equal to, sir या मिनिमम या मैक्सिमम आपको क्या निकालना, डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट का अंडरलाइन करो बेटा। डिस्प्लेसमेंट आपको बनाना है तो पहले देखो बेटा कैसे करूंगा मैं कभी क्वेश्चन, कभी भी जब भी मिनिमम मैक्सिमम पूरी physics में मैं करूंगा तो पहले ऐसे कुछ भी मेरी मर्जी से ऐसे ऐसे बना लूंगा। ऐसे बनाने के बाद मैं वाई और एक्स आइडेंटिफाई करूंगा। सर किसके साथ वेरिएबल है? सर टाइम के साथ वेरिएबल है। क्या पूछा बेटा, मिनिमम या मैक्सिमम है? एस पूछा, डिस्प्लेसमेंट। जैसे ये बनाना बेटा, जैसे कर्व आपने बना ली तो आपको एक डाउट क्लियर हो जाता है सर आपको एक्चुअली ये इक्वल टू जीरो करना है। और क्यों करना है? क्योंकि बच्चों जब स्लोप जीरो होगा तभी तो मिनिमम या मैक्सिमम वैल्यू होगी, सही है क्या बच्चों? इसका स्लोप बनाना बेटा इसका, तो टी स्क्वायर का two t minus t is minus two is equal to zero, t is equal to one second. बच्चों ये वो पॉइंट आया बेटा, ये वो पॉइंट है जहां टी की वैल्यू वन है। अब तक मुझे ये नहीं पता मैक्सिमम है कि मिनिमम है या वैल्यू क्या है। तो मैक्सिमम या मिनिमम करने के लिए क्या करना पड़ता है बेटा, डबल डिफरेंशिएट करो। डबल डिफरेंशिएट करना बच्चों इसको क्या आएगा सर, आएगा टू। टू माने पॉजिटिव। देखो बेटा मैं कैसे कर रहा हूँ sir, two greater than zero है सर, ये हैप्पी बात है, पॉजिटिव होना हैप्पी है, और हैप्पी फेस सिर्फ एक जगह बनता है मिनिमम में। बात समझ में आई आपको बच्चों? आपको बार बार रट्टा मारने की जरूरत नहीं उसकी, मिनिमम वैल्यू आ गई आपकी। एक बात ये हुई सर, अब मुझे बोलता कितनी वैल्यू है, उसने बोला ठीक है मिनिमम है। अब ये बताओ इस मिनिमा की वैल्यू क्या है, एस मिनिमम क्या है? तो मैं बोलता हूं जो इक्वेशन लिख लो एस की, t square minus two t plus one. कितने पॉइंट के ऊपर मिनिमम आया बेटा? At t is equal to one. Put कर दो बेटा, one minus two plus one, कितना आंसर आ गया? जीरो। जीरो मिनिमम डिस्प्लेसमेंट होगी इस इक्वेशन के हिसाब से, सही है क्या बात? समझा बेटा एक बार और। पहले बच्चों आपने ग्राफ बनाया, अरे तुमने इस फॉर्म में पढ़ा नहीं होगा, अच्छे सुन लो एक बार, ये स्टैंडर्डाइज फॉर्मेट आपको ऐसे ही चलता रहेगा फिर मिनिमम मैक्सिमा। सबसे पहले ग्राफ बनाना जरूरी है। क्यों जरूरी सर? बेटा यदि मैं ये नहीं बनाऊंगा ना, आपके दिमाग में एक सवाल घर कर जाएगा या एक रट्टा आप मार लोगे sir differentiation equal to zero और आंसर आ गया। ऐसा नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर टू में उसको मैं वायलेट कर दूंगा, आप देखना। पहले आप ग्राफ बनाओ, कोई भी रैंडम ग्राफ, ये देखो बेटा क्वांटिटी कौन सी कौन सी है, एस और टी। यहां से मुझे कंफर्म हुआ कि D S by D T zero करना है, तो इसका Differentiation के इक्वल टू जीरो पॉइंट आ गया। यहां मुझे पता चल गया बेटा ये वो पॉइंट है जहां एस मिनिमम भी हो, हो सकता है या मैक्सिमम, मुझे नहीं पता कौन सा है। डबल डिफरेंशिएट किया इसको, एक बार और Differentiation किया, कितना आ गया? टू टी माइनस टू का differentiation two, sir two is greater than zero, एक पॉजिटिव बात है, पॉजिटिव माने हैप्पी होता है, हैप्पी फेस कहाँ बनेगा बच्चों? ये बना हुआ हैप्पी। सैड फेस कहाँ बनेगा? ऊपर बनेगा। नीचे बना हैप्पी फेस तो नीचे क्या होता है? मिनिमम, तो इसलिए क्या बेटा मिनिमम।
उसने बोला कि ये ठीक है मिनिमा है, t is equal to one पे ये भी करेक्ट है। डिस्प्लेसमेंट की मिनिमम वैल्यू है क्या? तो मैं बोला डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन क्या ये रही, किस पे मिनिमा था t is equal to one पे, वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ गया। मिनिमा मैक्सिमम सबसे ऊपर तो ये चीज दिखाई दे रही है, सबसे नीचे ये, और इसके ऊपर स्लोप कितना आएगा वो इससे पता चल रहा है। वो रैंडम ग्राफ है बच्चों। Find out minimum oblique maximum velocity of a particle. बच्चों मैं जानबूझ के देखो आपको वेक्टर वर्ड यूज कर रहा हूं, डिस्प्लेसमेंट बोला, वेलोसिटी बोला, ताकि यहाँ डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव आता ना मुझे कोई दिक्कत नहीं, मिनिमम नेगेटिव होगा भाई, है ना, जानबूझ के मैं ऐसा वर्ड यूज कर रहा हूँ। देखो एक बार, find out minimum oblique maximum velocity of a particle moving in a straight, uh, moving according to, moving according to, सामने लिखा बेटा s is equal to t cube minus two t square plus t minus three. आप मुझे ये बताओ बेटा, यदि इसको मैं ऐसे कर देता, ये किसकी इक्वेशन है? पैरा, ये यदि ऐसे कर देता सिंपल ऐसे पहले वाले सवाल में, ये किसकी इक्वेशन है बेटा? पैराबोला की है, स्ट्रेट लाइन की है, सर्कल की, इलिप्स की, किसकी है? किसी एक की पावर एस और टी, चलो एस और टी की फॉर्म में बनाते हैं, एस और टी में बनाओ, एस और टी की फॉर्म में है, किसी एक की पावर, मैं ऐसे बोल रहा हूँ बेटा ये एस और ये टी, अब बना पाते कैसा ग्राफ बनेगा? ये पैराबोला की स्ट्रेट लाइन, पैराबोला है, प्रोपोर्शनलिटी बना पाओगे? हाँ सर, सही है क्या? किसकी पावर टू है? टी की, तो ऐसा कुछ बनेगा सर। स्टार्ट यहां से होगा क्या? ना, वो एक टी आपका एस इक्वल टू जीरो करके पॉइंट बना लेना, वहां से स्टार्ट होगा। थोड़ा सा आप देखो अगले सवाल का, जैसे ही रिमाइंड करा आपने बच्चा, आपको एस की इक्वेशन दी है, इसके ऊपर सिंगल स्टार है बेटा, एस इज इक्वल टू दिया बेटा t cube minus two t square plus t minus three, ऐसा। एक बार आप अच्छे सुनो, आप आप देखो बेटा, मैंने दिया फाइंड आउट मिनिमम और maximum value of velocity, velocity को अंडरलाइन करो बच्चों। इसका आपको ये फायदा मिलेगा, जब आप कर्व बनाओगे ना बेटा, कुछ भी ऐसी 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 जैसी आपकी इच्छा है, तो आपको पता चलता है सर कौन सी क्वांटिटी मैक्सिमाइज करनी हो पहचान लो, या मिनिमाइज करनी पहचानो। क्या करना बच्चों, आपको वी को बनाना मैक्सिमम या मिनिमम, वी आप लिख दो, किसके साथ वेरिएबल टी। बच्चों जैसे ग्राफ आप बनाते हो ना बेटा, आपको एक बात का अंदाजा लग जाता है सर सबसे ऊपर और नीचे आपको जो जीरो करना पड़ेगा ना, वो d v by d t को जीरो करना पड़ेगा। बात समझ में आई? यदि आपने रट्टा मारा होता पहले डी एस को बाई डी टी को जीरो करते गलत आंसर होता। इस ग्राफ से आपको यह आइडेंटिफाई हुआ सर मुझे वी और टी का ग्राफ बनाऊंगा तो d v by d t को जीरो करना तब वी मैक्सिमम आएगा। पहले वी बना लो, वी क्या होता है बच्चों, d s by d t Three t square minus four t plus one. Sir v की इक्वेशन बन गई। सर इसको इक्वल टू जीरो कर दो, रट्टा तो ऐसे ही मारते, इक्वल टू जीरो नहीं करना है। इसका आप Differentiation बनाओ। क्वेश्चन एक्चुअली कहां से शुरू हुआ बेटा? मेरे लिए यहां से स्टार्ट हुआ है, सही है क्या? इसका Differentiation किया तो कितना आ गया? Sixty minus four equal to zero, t is equal to two by three. अच्छा देखते हो कितने बच्चे बात को पढ़ पाए। सर ये वो टाइम है जहां पे v या तो मैक्सिमम होगा या तो मिनिमम होगा, सही है क्या? सर अब मैं देखता हूं मैक्सिमा या मिनिमा कैसे आता था। सर इस चीज का डबल डिफरेंशिएट करना, डबल डिफरेंशिएट किया कितनी आ गई? Six. Sir greater than zero है, पॉजिटिव बात है, हैप्पी खबर है। हैप्पी खबर कहां पे आती है सर? यहां पे आती थी, ये मिनिमम वैल्यू है। बात समझ में आई? अगली बात फिर आ गई सर कितनी मिनिमम है, तो किसका मिनिमम बनाना बच्चों? V का मिनिमम। V की इक्वेशन लिखी हुई है three t square minus four t plus one at t is equal to two by three put कर दो, आंसर आ जाएगा। बात समझ में आई बेटा? ये एक्चुअली कंसेप्ट है। अब बनाओ शाबाश, आप लास्ट वाला क्वेश्चन आप सोल्व करना। सबका मिला जुला के एक फिर मैंने कहानी फिर बनाई, एक मैक्सिमा मिनिमा कैसे निकालना। एक क्वेश्चन बच्चों दो या तीन बार neet में और दो या तीन बार जेई में आया हुआ है। वो बच्चा सिर्फ यहां तक पूछता था कहां पे मिनिमम होगा, पॉइंट बता दो। क्वेश्चन ऐसे पूछा, एक बार मिनिमम वैल्यू पूछी, एक बार पूछा बच्चों कितनी आपको किस पॉइंट पे मिनिमम हो पॉइंट बता दो, ऐसे पूछा हुआ क्वेश्चन। देखते हैं सेम क्वेश्चन देके देखता हूं। Potential energy of double O कर लो बेटा इसको, डबल स्टार पीएमटी। इसको मैं लर्न में लिखवाऊंगा सेम सवाल को, जब डब्ल्यू पी में आपको दोबारा रिमाइंड कराऊंगा। Potential energy of an object is given as, सामने लिखा बच्चों ए कैपिटल है divide by this B R power six. Potential energy of an object is given as, find out minimum potential energy for that object, find out minimum potential energy for this object. बच्चों ये दो या तीन स्टेप है, तीनों स्टेप अलग अलग पीएमटी में पूछा हुआ है। मिनिमम वैल्यू पूछा बेटा, वो पॉइंट भी पूछा कहाँ पे मिनिमा है वो भी पूछा हुआ है। तो देखो इस क्वेश्चन का, चलो आप थोड़ा हिंट देता हूँ बनाना। फिर पहली बात ग्राफ किसका बनेगा सर, मिनिमम किसको करना, पोटेंशियल को उसको अंडरलाइन कर लो। यू और आर कर्व बनेगा, कुछ भी बनेगा हम नहीं जानते, लेकिन अब मैं ये जानता हूँ सर मिनिमा होगा या मैक्सिमा होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, d u with respect to d r is zero. ये बात आप समझ गए होंगे। पहले पॉइंट बनाओ और पॉइंट की वैल्यू मुझे बताओ क्या आएगा। मैं सोल्व कर रहा हूं, आप देखना मत।
मिला के देखो बच्चों, ये पॉइंट तक पूछा हुआ, आप बना के देखो एक बार। Two a by b power one by six आएगी ना, माइनस सिक्स में रखी है वन बाई सिक्स। जिसकी पावर सिंगल करनी है उसकी पावर उल्टी करो, याद है? आर पावर सिक्स है, सिंगल करनी है इसकी पावर वन बाई सिक्स, आंसर आ गया। ये वैल्यू you में पुट करोगे तो ऐसे आंसर आएगा, बना लेना। ये अलग अलग तीन टुकड़े में मैंने आपको बच्चों Differentiation पढ़ाया बेटा। बच्चों सेकंड वाला, पहले वाला पीएमटी में पूछ सकता है, ऐसे आए हैं। सेकंड वाला टाइप जो था ना बच्चों डेंजरस सा हो चेन वाला, आपका डर दूर करने के लिए कुछ भी पूछ ले, बहुत आसान चीज़ है, वो टुकड़ों में तोड़ा हुआ बस। थर्ड वाला ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसको बहुत जगह हम यूज करेंगे। Differentiation की एप्लीकेशन है बेटा। बच्चों ऐसे ही मैं आपको integration पढ़ाता हूँ। integration आपको सिंपल integration बताऊंगा बेटा, एक आपको फिर मैं लिमिट बेस बताऊंगा कैसे आपको डेफिनेट या इनडेफिनेट आपको integration करना है। देखो कैसा Differentiation का बेसिक मतलब क्या था बच्चों, स्लोप निकालना है। यदि बच्चों आप integration हम करते हैं ना बेटा, integration का बेसिक मतलब होता है बच्चों एडिशन। एडिशन करना आपको जोड़ना है, इसका मतलब आपको अब आराम सुनना बेटा बात को, पहले पहले कुछ समझाऊंगा फिर आप बनाना। बच्चों जैसे वहां मैं कोई भी कर्व दी हुई थी but d y by d x बनाना तो d y by d x अपने आप ही Differentiation था। बच्चों यदि यहाँ कोई भी कर्व दी हुई है ना बेटा, कोई भी कर्व ऐसे दी हुई है, तो यदि ये वाई और एक्स की कर्व है, ये वाई और ये एक्स, तो इसका मतलब ये होता है बच्चों, एडिशन का मतलब क्या है आपको, इसका मतलब होता है बच्चों एरिया अंडर कर्व बनाना है। दो तीन टुकड़े में पढ़ाऊंगा, पहला तरीका ऐसे बताऊंगा आपको एडिशन वाला, एक एरिया अंडर कर्व आपको बनाना है। ये हम थर्मोडायनेमिक्स में सीख भी चुके थे। कैसे बनेगा सर, मान लो एक छोटी सी ट्राइंगल लो जहां पे बहुत मामूली सी ऐसे डी एक्स चौड़ाई है, ये डी एक्स है बच्चों, है तो एक्स लेकिन छोटा सा एक्स है, ये आपको वाई लिया। तो सर इस छोटी सी स्ट्रिप का, स्ट्रिप का एरिया क्या होगा सर, ऐसे हो जाएगा टोटल एरिया, देखते रहना बच्चों, यदि टोटल एरिया मुझे बनाना तो ऐसे हो जाएगा सर, एरिया ऑफ स्ट्रिप ले लो, एरिया ऑफ छोटी सी स्ट्रिप लिया सर, ये कहाँ से कहाँ है सर, यहाँ से शुरू किया जीरो से पता नहीं कहाँ तक गया है। इसको लिखता हूँ बच्चों मैं कहाँ से स्टार्ट किया, एक्स वन से, और कहाँ तक गया सर, एक्स टू तक। मान लिया मैंने एक्स वन से एक्स टू लिया है।
बच्चों जोन से एरिया का आपको, जोन से आपको जहां से यहां से यहां इंटीग्रेट यदि करना है, ये एक्स वन और ये एक्स टू है, इसका मतलब इस कर्व के नीचे का ये पूरा एरिया आपको बनाना है। एरिया बनाने के लिए मैंने क्या किया, छोटा सा स्ट्रिप का एरिया लिया, y इंटू डी एक्स ये एरिया बन जाएगा बेटा, y इंटू डी एक्स। कैसे, y एक पॉइंट है, थोड़ी सी चौड़ाई, तो स्ट्रिप का एरिया y डी एक्स, कहां से कहां निकालना, एक्स वन से एक्स टू, वहां तक का इंटीग्रेट किया। इंटीग्रेट का मतलब क्या होता है सर, ये स्ट्रिप, ये स्ट्रिप, ये स्ट्रिप, ये स्ट्रिप, यहां तक सारी स्ट्रिप लो, जोड़ दो। वही मैंने बोला integration का मतलब बेसिकली बच्चों आपको जोड़ना है। बच्चों जब integration, अब यहां देखना बेटा, जब बच्चों बिना आपको लिमिट का integration ऐसे दिया हुआ है, बच्चों इसको बोलते हैं इनडेफिनेट। इनडेफिनेट में बच्चों आपको आंसर आएगा और प्लस सी आता है, प्लस कोई कांस्टेंट वैल्यू। क्यों इनडेफिनेट है, इसका फाइनल आंसर हम नहीं बता सकते। इस जैसे मैं बोला बेटा साइन का integration क्या है, जैसे आपका Differentiation साइन का क्या था कोस, तो integration साइन का होता माइनस कोस, तो माइनस कोस प्लस सी लिखना पड़ेगा जब मैं फाइनल वैल्यू नहीं जानता हूं। यदि बच्चों यहाँ लिमिट लगी हुई बेटा कुछ भी एक्स वन से एक्स टू की यदि लिमिट लगा हुआ है तो सिंपल आएगा बच्चों आंसर। इसको बोलते हैं बेटा डेफिनेट integration, जिसकी फिक्स वैल्यू आएगी, जिसकी फिक्स वैल्यू आएगी। तो पहले मैं आपको इनडिफिनिट वाले बेसिक फॉर्म में लिखवा के दो तीन क्वेश्चन कराऊंगा, फिर डेफिनेट वाले कराऊंगा, फिर ये एरिया अंडर कर्व में क्या बोलना चाहता हूँ इसका लॉजिक भी आपको समझाऊंगा। सही है क्या? जैसे इसका बेसिक मतलब सर जोड़ना, सर वाई डी एक्स ही क्यों लिया, तो छोटी सी स्ट्रिप का एरिया लिया। Integration का मतलब बहुत सारी स्ट्रिप जोड़ दी, लिमिट लगा रखा तो मैं जानता हूँ यहां से यहां का निकालना है, इसलिए डेफिनेट फिक्स वैल्यू आएगी। यदि मैं लिमिट नहीं लगाई तो मैं नहीं जानता कहां तक ये कर्व गई हुई है, इसलिए आंसर में प्लस सी कांस्टेंट आता है, उसकी वैल्यू पता नहीं दस है, पता नहीं बीस है, पता नहीं वन लाख है, पता नहीं क्या है। तो इनडेफिनेट नाम ही है उसका, यदि लिमिट नहीं लगी हुई तो। एक बार ऐसे लिखो आप, कुछ एग्जाम्पल आपको बनाता हूं, आपको और अच्छा पता चलेगा। यदि बच्चों डिवाइड में डी एक्स है तो Differentiation आपको करना, पावर कम होगी, और यदि बच्चों मल्टीप्लाई में डी एक्स आ गया तो पावर बढ़ेगी। और लॉजिक भी बनता है बच्चों, देखो डी एक्स है तो एक्स ही, और डी एक्स है तो जैसे लैम्डा और डी लैम्डा, लैम्डा माने वेवलेंथ, डी लैम्डा भी तो वेवलेंथ, छोटी सी वेवलेंथ है। तो यदि कोई चीज गुणा कर रहे हैं, यदि वाई डी एक्स लिखा तो यदि मान लो वाई की जगह आता x power three, x power three into x, तो एक्स की पावर चार हो जाएगी, पावर बढ़ेगी ना, इसलिए integration है। यदि डिवाइड बाई एक्स होता है x power three divide by x, तो पावर कम होगी तो Differentiation सही है क्या? यदि आप बोलते हो बेटा integration लिखो साइन एक्स का डी एक्स, क्या आ जाएगा बच्चों अब integration साइन का था बेटा minus cos x plus c, plus c से लिख रहा बच्चों मैं यहाँ लिमिट नहीं लगा रखी। यदि आप कोस का लोगे बेटा कोस एक्स डी एक्स, क्या आ जाएगा बच्चों साइन एक्स प्लस सी। बच्चों ये Differentiation का उल्टा है। दोबारा देखो बेटा, यदि आ गया ई पावर, अच्छे सुनना बच्चों, ई पावर एक्स है तो इसका आएगा बेटा e power x plus c. यदि बच्चों आपके पास आ गया बेटा आपके पास लॉग बेस ई एक्स, तो आंसर आएगा बेटा one by x plus c. वो डेंजरस बात लिख रहा हूं बच्चों, ये, ये आपके लिए डबल स्टार बेटा, ये अपने मॉड्यूल में नहीं दिया हुआ, आपको मास्टर ने बताया हुआ, उस चीज को मैं सीधा फॉर्म में बता रहा हूँ। जब चेन रूल का अलग अलग कहानी सुनाई ना, इसका एक ही रूल बन जाएगा। कभी भी बच्चों आपको ऐसा दिखाई दे देना बेटा, ये इसकी फॉर्म में है, वन बाई एक्स वाली फॉर्म में बता रहा हूँ, अरे वन बाई एक्स वाली फॉर्म में बता रहा हूँ। वन बाई एक्स का Differentiation क्या होता था, अरे उल्टा लिखवा दिया, वन बाई एक्स का integration क्या आएगा बेटा, सो रहे हो यार ऐसा लग रहा है, ठीक। क्यों ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि देखो इसके लिए आप बनाते हैं, अपने पास पहला बेसिक फॉर्मूला बनता सर सोल्व करने का ऐसा एक्स पावर एन, अपने पास फॉर्मूला बनता सर एक्स पावर एन का, तो आप लिखते हैं x power n plus one divide by n plus one. Sir लेकिन ऐसा यदि मैं वन बाई एक्स करने लग जाता तो क्या बनता, x power minus x d x, तो x power minus one plus one minus one plus one, not defined. बात समझ में आई, ये डिफाइंड ही नहीं हो सकता है। तो ये फॉर्मूला जब आप बनाते हो ना, इसको लिखा जाता है n is not equal to minus one, इस फॉर्मूले में ऐसा लिखा जाता है। जब x की आपकी n की वैल्यू माइनस वन होगी ना, मतलब वन बाई एक्स होगा ना, तो ये फॉर्मूला वैलिड नहीं है। तो बच्चों वन बाई एक्स का फॉर्मूला कौन सा है, तो वन बाई एक्स का फॉर्मूला होता है बेटा L N x, log base e है एल एन एक्स। अब दोबारा आपको डबल स्टार फॉर्मूला यहाँ बता रहा, जब कभी भी बच्चों नीचे फंक्शन लिखा हुआ हो और उसका Differentiation ऊपर लिखा हुआ हो, और यदि आपको उसको इंटीग्रेट करना पड़े तो आंसर आएगा बेटा हमेशा एल एन एफ एक्स। ये आपको पता ही नहीं चला क्या लिख दिया मास्टर ने, दोबारा समझा रहा हूं बच्चों। नीचे क्या बेटा एक्स, ऊपर क्या वन, अरे एक्स का Differentiation क्या होता है वन, तो आंसर आ जाएगा L N x, log base e को एल एन एक्स। ऐसे ही दोबारा ऐसे एग्जाम्पल लिख रहा हूं, इसका एग्जाम्पल यही। यदि कोई मुझे बोल देता sir x square plus one, ऊपर लिखा हुआ टू एक्स, इंटीग्रेट करो, तो मैं क्या आंसर देता, अरे आपको ये सवाल दूं ना अभी डायरेक्ट में आप नहीं कर पाओगे, ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट अभी देता ना कर दो, आप नहीं कर पाओगे, पता नहीं क्या क्या सोचने लग जाओगे, सर ऐसा तो कुछ सीखा नहीं। तो मैं क्या करता हूँ सीधा, बच्चा नीचे फंक्शन लिखा हुआ, हाँ सर, ऊपर का Differentiation हाँ, तो इसका आंसर सीधा है एल एन। अरे सही है क्या, मॉड्यूल में एक सवाल दिया हुआ है, इस फॉर्म में फॉर्मूला नहीं बना रखा है, दो बार सीधा इसका और एग्जाम्पल मैं करा दूंगा। पहले फॉर्मूला देखो, एक्स पावर एन का n plus one divide by n plus one, minus one में वैलिड नहीं है क्योंकि वहां पे वन बाई एक्स का होता है एल एन एक्स। एक स्टैंडर्डाइज फॉर्मेट बना दिया बेटा मैंने, यदि नीचे फंक्शन ऊपर उसका Differentiation लिखा हुआ है, नीचे फंक्शन ऊपर Differentiation लिखा हुआ तो उसका आंसर आएगा एल एन that function. बस साइन कोस और ई पावर इतना याद करना है। अच्छे से एग्जाम्पल मैं कराता हूँ, इसका मैं बहुत सुंदर उपयोग करता हूँ बच्चों इस वाले का। पहले दो तीन एग्जाम्पल मैं बिना लिमिट वाले कराता हूँ, फिर लिमिट वाले कराता हूँ, फिर इसके एग्जाम्पल मैं कराऊंगा। आप देखना लास्ट में क्वेश्चन कितना बड़ा होगा उसको मैं एक स्टेप में सोल्व करता हूँ बेटा। अजीब सा क्वेश्चन इसका आप आंसर ही नहीं जानते, उसको मैं एक स्टेप में सोल्व कर लूंगा। सोल्व करने का लॉजिक आपको मन में बिठा के रखना, सर नीचे फंक्शन ऊपर Differentiation आंसर होता L N function. यहाँ जैसे बेटा याद करना तरीका वन बाई एक्स से है सर, एक्स नीचे ऊपर उसका Differentiation वन है तो अपने आप आंसर आ जाएगा। बच्चों एग्जाम्पल वन किया हमने सर, ऐसा लिखा हुआ कुछ कि आपको दे दिया, इसका इंटीग्रेट करो आप x two plus x minus seven, इसका आपको integration करना एक हो गया बच्चों, एक आपको आ गया बेटा कि आप इंटीग्रेट करो one by x plus x power minus three by two d x, इसका integration करो। एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पूछ रहे बेटा, आपको लिखा integration of x power five by two plus x power minus one by two और आ गया बच्चों ये डी एक्स, integration करना है। और बच्चों एक आ गया जी एम इंटू एम आर, इसकी लिमिट लगा देता हूँ बेटा मैं पहली बार अब यहाँ आर वन से are to, इसका integration आपको करना है। बच्चों आप आराम से देखो, सवाल मैं करूंगा, अगले क्वेश्चन आपको दूंगा फिर आप बनाना। बच्चों आपको integration करना है तो सर क्या है, एक्स पावर एन है, एक्स पावर टू हो तो बेटा two plus one divide by three, sir ये x power minus seven plus one minus seven plus one plus c आएगा सर, इसमें लिमिट नहीं लगा हुआ, इनडेफिनेट integration है। X power three by three plus x power minus six divide by minus six, और सोल्व किया तो ऐसा आ जाएगा बच्चों x three by three minus आपका आ जाएगा बेटा one divide by six x power six. सही लिखा क्या? अरे वन बाई सिक्स तो पहले ही माइनस, यहाँ एक्स पावर माइनस सिक्स को नीचे लिख दिया। दोबारा देखो सर, वन बाई एक्स का होता है एल एन एक्स, यह आ जाएगा x power minus three by two plus one और minus three by two plus one, और बच्चों आ जाएगा कांस्टेंट सी। देखना क्या बनेगा बेटा, एल एन एक्स बच्चों माइनस थ्री बाई टू और प्लस वन तो माइनस हाफ हो गया, ऊपर चला गया माइनस टू और एक्स पावर माइनस हाफ। सही लिखा क्या मैंने? सही लिखा बेटा, L N x minus two divide by this और प्लस सी। रोटेशन की बात समझ रहे हो इस बात को? अरे x power minus one by two बता नीचे चला गया भाई रूट में। ये देखना एक बार बच्चों, यहाँ आ जाएगा बेटा x power five by two plus one, five by two plus one, यह आ जाएगा बेटा आपके पास x power minus one by two plus one minus one by two plus one और प्लस सी। आंसर आ गया बच्चों ये कितना बेटा सेवन बाई टू, तो two by seven x power seven by two, ये कितना बेटा हाफ, तो ऊपर चला गया है टू और एक्स पावर हाफ, तो अंडर रूट। गजब कर दिया शायद, सही लिखा क्या? अरे बहुत बढ़िया लिखा है बच्चों। जब आपको लिमिट लगा होता है, लिमिट को कैसे सॉल्व करना है, ये वैल्यू पुट किया बेटा मैंने एक ही चीज यूज किया है, x power n plus one divide by n plus one, उसी को यूज किया से मैं समझना बच्चों। जब इसका integration होता है कांस्टेंट को बाहर निकाल दो, जी एम एम बेटा one by R D R का आ जाएगा सर आर पावर, अरे क्या आता वन बाई are का सर आर पावर आपका कितना है माइनस वन, और इसमें ऐसा फॉर्मूला लगेगा क्या, नहीं टू कर लो फिर, R power minus two plus one minus two plus one, limit लग जाएगी आर वन से are to. Sir अब प्लस सी नहीं आएगा क्या बेटा, जब लिमिट लग जाती है फिर प्लस सी आने की जरूरत आपकी नहीं है। फिर देखो बेटा sir G M M as it is, sir ये कितना बन जाएगा माइनस वन ऐसा, और आर वन से are to. बेटा लिमिट ऐसे लगती है, upper limit minus lower limit, बच्चों माइनस बाहर आ जाएगा माइनस जी एम एम, तो अपर लिमिट क्या बेटा one by R two, lower क्या बेटा minus one by R one. और अच्छा सा लिखा जाए तो माइनस में अंदर आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा one by R one minus one by, कुछ ऐसा आपने देखा हो सारे पोटेंशियल एनर्जी का देखा होगा। अरे बात सही है क्या बच्चों, जब आपकी लिमिट नहीं लगी तो सिंपल मैंने सोल्व किया, प्लस सी प्लस सी रखा, ये सिंपल सोल्यूशन किया बेटा मैंने, x power minus one by two का नीचे रूट एक्स लिख दिया, इसकी चिंता मत करना है, तो मैंने सिर्फ सोल्यूशन बनाया हुआ है, वो आप करोगे तो स्टेप में आ जाएगा। यहाँ कंसेप्ट फिर आता है, जब आपके पास लिमिट होती है बच्चों तो लिमिट ऐसे लगेगी higher limit minus lower limit, तो हायर लिमिट क्या are to, ऊपर वाले को बोलते हैं बेटा अपर लिमिट, नीचे वाले का लोअर लिमिट, तो ऊपर वाले को लिखा अपर लिमिट तो one by R two, one by R की जगह क्या आ जाएगा बेटा one by R two minus lower limit क्या आर वन, तो वन बाई आर वन, सही है क्या,
यहाँ पे वहाँ पे माइनस का
माइनस ये वन, वो ये माइनस बाहर गया। दो एक सवाल मैं लिमिट की आपको कराता हूँ बेटा, लिमिट पुट करना आप थोड़ा अच्छे सीखोगे बेटा। वो पहले वाला देखना, मैं आपको पाई वाली वैल्यू ना pi by two three by ये याद नहीं करवाऊंगा आपको, ग्राफ का नेचर मैंने समझा था बच्चों, कोस का और साइन का। अब बार बार वैल्यू याद करने से ना बेटा कि सर 270 की वैल्यू क्या है, इससे अच्छा मैं ग्राफ से फटाक से मैच कर लूंगा, वैल्यू पुट करूंगा। आपकी आदत मैं दूसरी बनाऊंगा, मैं साइन कोस की कुछ लिमिट वाले क्वेश्चन कराता हूं पहले बच्चों। ये क्वेश्चन कराने में मेरा कुछ मेन लॉजिक है बेटा, साइन कोस वाले में कराने मेरा लॉजिक बनता, आप इसमें गलतियां करते देखो कैसा, मैंने बोला बच्चों साइन एक्स डी एक्स, आप लिमिट लगा दो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। बच्चों यहां लिखा मैंने कोस एक्स डी एक्स, आप लिमिट लगा दो यहां पाई से चलो कुछ भी थ्री पाई बाई टू। जानबूझ के ऐसे उठ पटांग से लिमिट ले रहा हूं जिनकी आपको वैल्यू याद नहीं होती है, ठीक बच्चों, ऐसे जानबूझ के ऐसी लिमिट लेता हूं। देखो मैं क्वेश्चन कैसे करूंगा सर, देखो साइन का क्या आता है माइनस कोस, ये ठीक है सर, लिमिट क्या लगेगी माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू, ये भी सही है। माइनस को बाहर आ गया तो वैल्यू ऐसे पुट होगी sir cos pi by two, सही लिखा बेटा मैंने, minus cos minus pi by two lower limit. मेरे ख्याल से आपको याद होगा बेटा cos minus theta equal to cos theta होता है, याद है? तो मेरे ख्याल से ये तो कोस 90 कोस 90 कैंसिल हो गई, बात समझ में आई है? उड़ गई ऊपर से। Cos pi by two minus और ये cos minus pi by two, तो ये भी क्या बच गया कोस पाई बाई टू, ये भी क्या है कोस पाई, कैंसिल खत्म। दोबारा यहां देखो सर, कोस का आ गया साइन एक्स, लिमिट लगा दिया बच्चों पाई से three pi by two, value put क्या देखना है एक बार, sine three pi by two minus sine pi, सही लिखा बेटा? सही लिखा है। अरे कोस का integration क्या है साइन, साइन में लिमिट। अब अच्छे बात सुनो, मैं जब बताना चाह रहा हूं बच्चों, अब यहां इसकी वैल्यू याद करने की कोशिश मत करना। जैसे आपको लिमिट आ जाएगी ना बेटा, एक क्वेश्चन कराऊंगा साथ में, एक बार सुन लो पहले। जैसे मुझे sine three pi by two है या साइन पाई है, इसकी वैल्यू रट्टा मारने की कोशिश मत करना, ना आपको मारना, आपको 90 डिग्री तक याद है वही याद रखनी है। अब मैं इस सवाल में कैसे वैल्यू पुट करूं सर, तो इस सवाल का सोल्व करने का तरीका, इसलिए मैंने आपको ग्राफ समझा रहा बच्चों। यदि साइन का ग्राफ है तो एक बार ग्राफ बना लो। ग्राफ बनाया बच्चों, यहाँ क्या था बेटा आपको याद होगा सर, ये आपका पाई, ये थ्री पाई बाई टू, ये क्या था पाई बाई टू, ये कितना। अब देखो बेटा आंसर कैसे करता हूं मैं। सर आपने क्या बोला sine three pi by two, sine three pi by two कितनी वैल्यू है minus one, minus sine pi पे कितनी वैल्यू है जीरो। बात समझ में आई है? दोबारा देखो, यहां तक बात समझ में आई बेटा आपको? बेटा उसके बाद आपको वैल्यू ऐसे याद मत करना सर साइन 270 की वैल्यू क्या होती है गुणा कर लूं, ऐसे नहीं करना। आप ग्राफ बनाओ, ये साइन का ग्राफ होता है बेटा, साइन 90 होता है, यहाँ प्लस वन वैल्यू है, साइन 180 है, साइन पाई पे जीरो वैल्यू है, साइन थ्री पाई बाई टू पे माइनस वन वैल्यू है, और साइन टू पाई पे क्या है बच्चों जीरो। तो sine three pi by two की वैल्यू यहां से पुट किया मैंने माइनस वन, ये minus as it is, sine pi की वैल्यू क्या जीरो, तो इसलिए आंसर क्या आ गया माइनस वन। बनाओ, छोटा सा एग्जाम्पल आपको लिखता हूं, आप सोल्व करना उसको। ये एग्जाम्पल आपको मैं दे रहा हूं, इसको आप सोल्व करना। अब आपको लिख रहा बच्चों मैं साइन एक्स डी एक्स, आप सोल्व करना इसको माइनस, आप इसको करना बेटा माइनस पाई से ऐसे, देखते हैं बात कितनी पकड़ पाए। सवाल में एक लॉजिक समझे आप बेटा, sine pi two pi three pi by two pi by two five pi, इनकी वैल्यू याद करने की कोशिश मत करना। तुम पक्की बात श्योरिटी से नहीं बता पाओगे प्लस वन था कि जीरो था सर, था तो जीरो में दो में ही कुछ आएगा, लेकिन आप ग्राफ बनाओगे श्योरिटी से दिखाई दे जाएगा आपको। साइन और कोस का बेसिक ग्राफ आपको याद है क्या? अरे साइन का जीरो से स्टार्ट हुआ था, कोस का प्लस वन से स्टार्ट हुआ, बाकी नेचर आप सेम जानते हो। देखो एक क्वेश्चन ऊपर वाला और बना के देखो, आपको आइडिया लगेगा। बच्चों आपका बोला बेटा साइन एक्स डी एक्स है माइनस पाई से थ्री पाई। साइन का क्या होता है बेटा, माइनस कोस, और लिमिट लगा दिया सर माइनस पाई से थ्री पाई। सर ये माइनस बाहर आ गया, cos three pi minus cos minus pi, लेकिन बेटा कोस में आप जानते हो थीटा और माइनस थीटा में कोई फर्क नहीं होता, तो एक्चुअली आपके पास ये बनेगा। इसकी वैल्यू आपको निकालनी है cos three pi minus cos pi. अब इसकी कैसे करूंगा, कोस का ग्राफ बना लो। कोस का ग्राफ यदि बनाओगे तो ऐसा बनेगा बेटा, ऊपर वन से शुरू है ऐसा, सही है क्या, थोड़ा सा छोटा बनाते हैं, ऐसा बनेगा बच्चों। यहां से स्टार्ट किया ऐसे ऐसे ऐसे। सर ये कितना था, यहाँ पे इसका होता पाई, यहाँ पे इसका होता बच्चों ऊपर जाएंगे तो टू पाई, और यहाँ जाएंगे तो बच्चों थ्री पाई। अब जानते हो बेटा नेचर ये सर पाई की वैल्यू भी कितनी है, माइनस वन, और थ्री पाई की वैल्यू कितनी है बेटा, माइनस वन, तो आंसर कितना आ जाएगा बेटा, जीरो। Very good. आपको ग्राफ से बच्चों देखो पाई और थ्री पाई देखना कितना आसान हो गया है। उसकी वैल्यू निकालते ना मेरा टेंशन रहता, sir plus theta minus theta क्या मानूं, ये क्या करूं। अरे मॉड्यूल में सवाल देखना आप लिखे हुए हैं, साइन टू सेवेंटी की वैल्यू निकालो तो उसमें प्लस थीटा करूं कि माइनस करूं सर, सर कौन सा क्वाड्रेंट मानूंगा, ये तो लाइन हो गई है, तो लाइन की वैल्यू ऐसे नहीं निकालनी, आप ग्राफ से बनाओ अपने आप आंसर आ जाएगा। एक टाइप का सवाल और कराता हूं बच्चों आपको मैं, जो फंक्शन वाली फॉर्म में मैंने लिखा था, वो फंक्शन वाला कैसे integration किया जाता है या किस टाइप के सवाल में आके हम फंस जाते हैं, कैसे हमारे पास दिक्कत आएगी। ये अपने पास कुछ ऐसा है बेटा, देखो बच्चों मैंने आपको कोट का, टेन का, इनका फॉर्मूला नहीं बताया, साइन कोस का बताया, इसका कुछ नहीं बताया। आप देखो अच्छे से, यदि कोई मुझे ऐसा बोल देता ना कि आप बताओ कोट का, तो कोट क्या होता है आप उसको देख, देखो बेटा अच्छे सुनना मेरी बात को, पहले बेसिक एग्जाम्पल समझा रहा हूँ, उसका फायदा समझा रहा हूँ। यदि मुझे कोई बोलता है कि कोट का integration बताओ, कोट क्या होता है बच्चों, कोस डिवाइड बाई साइन, सही लिखा क्या? अच्छा बच्चों नीचे फंक्शन है, ऊपर कोस है, साइन का Differentiation क्या होता है, अरे साइन का Differentiation क्या होता है, कोस। मेरे ख्याल से ऐसा लिख देता हूं, आंसर गलत नहीं होना चाहिए भाई, बात समझ में आई है? अरे कितना मजाक हो गया मेरे लिए। सर नीचे फंक्शन है साइन, ऊपर किस फॉर्म में लिखा बेटा, ये इस फॉर्म से आंसर लिखा, नीचे फंक्शन है, ऊपर इसका Differentiation है, और ऐसा कुछ होगा तो मैं सीधा लिखता हूं एल एन एफ एक्स। अरे कोट का जो मैंने सिखाया नहीं उसका आंसर निकाल रहा हूं, ऐसे किसी और का भी ट्राई करो तो आंसर आ जाएगा। और देखो थोड़ा सा, यदि मुझे कोई और डेंजर सवाल आ गया, आपको बोल दिया बेटा ऐसा कुछ वन डिवाइड बाई, आपको लिख दिया बेटा x square plus three x plus two, इसका एक काम करो integration, इस बच्चे को पता ही नहीं करना क्या है। अब आपको ये सवाल आ गया तो मैं नीचे लिखा हुआ, उसका अंदाजा नहीं क्या किया जाए मुझे, तो इसको एक तरीके से मैं सोल्व करता हूँ। देखना बच्चों, यदि सर इसको फंक्शन की फॉर्म में बनाना तो आंसर आ जाए, तो नीचे एज it is लिख दो x square plus three x plus two, सही लिखा बेटा, integration साइन डी एक्स भी लगाया। मैं बोलता हूँ बेटा एक बार देखो इसका, इसका जो आपका है Differentiation क्या है, उसने बोला सर टू एक्स प्लस थ्री है। मैं बोला एक काम कर लो, इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लो, सही है क्या? मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो मेरे ख्याल से इसका आंसर तो आप जानते हो, इसका आंसर क्या आ जाएगा, L N x square plus three x plus two, जो नीचे है उसको नीचे छोड़ दो। बात समझ में आई है? जिस सवाल का मुझे सोल्व ही करना नहीं आता, इसका differentiation मल्टीप्लाई डिवाइड किया, मेरी मर्जी का फंक्शन बन गया, इस सब का आंसर एल एन की फॉर्म में, ये बचा हुआ है एज इट इज. सही है बेटा? ये किस चीज का आंसर मैं देना चाहता हूं? मैं इस चीज का आंसर देना चाहता हूं, ये तो आपने तुक्का बिठा दिया सर, नीचे कोट का अपने आप वही आंसर बैठ रहा है। सर मुझसे कोई सीकेंट का पूछ लेता तो, बात समझे बेटा, ये उस चीज का आंसर दे रहा हूं। यदि मुझसे कोई सीकेंट का पूछ लेता तो, तो यदि आपको बोल, बोलता बच्चों सेक का बताओ आप integration, सेक क्या होता है बच्चों, वन बाई कोस। सर इसका आंसर तो बिल्कुल नहीं जानता, तो बोलता कोस का integration, कोस का differentiation क्या होता है, माइनस साइन। तो एक काम कर लो, माइनस साइन मल्टीप्लाई और डिवाइड। बात समझे क्या? अब भी मेरे ख्याल से आंसर आ जाएगा माइनस साइन एक्स। आइडिया में लग सकता है सवाल ऐसे भी होगा। अरे बात समझ में आई है? ये आपको अंदाजा भी नहीं कि सवाल को मैं इस सवाल को आप आ जाए ना छोड़ना पड़े, या पता नहीं आपको माना let us assume this is t और we will integrate with dt फलान द काम, इससे अच्छा मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, अपने आप डायरेक्ट आंसर आएगा। सही है बेटा? ये वाली कहानी एलन के दो परसेंट बच्चों को भी नहीं पता है, आकाश में पढ़ाते थे इसको, उसके मॉड्यूल में लिखा हुआ है एक्चुअली, एलन के मॉड्यूल में ऐसा सवाल नहीं लिखा हुआ, लिखा हुआ तो फिर मास्टर शुरू हो जाता let us assume this is t और टी को मान के, समझे कुछ किया होगा आपने ऐसा किया होगा, या चेन वाले में आपने ऐसे पढ़ा होगा। दो चीज आपने बढ़िया सिखाई बेटा मैंने आज। चेन जब आपने कभी पहले पढ़ा होगा ना किसी कहीं भी, तो आपने वहां से पढ़ा होगा, इसको टी मान लो कि टी स्क्वायर हो गया, ऐसे पढ़ा होगा आपने यदि पढ़ा होगा तो उसको वैसे नहीं करना, चेन माने आगे से आगे आगे से टूटता चला जाएगा, इसको इस फॉर्म में बना लिया।